बिहार के एक दर्जन से ज्यादा गाउं का होगा विकास बिहार में शुरू होगी नई साक्षर्ता योजना इंट्रेनेट मीडिया का करेंगे इस्तमार शराब बंदी कानून का उलंगन करने वालों को नहीं मिलेगा सरकारी योजनाओं का लाव इस मामले में बिहार पहुँचा देश भर में दूसरे स्थान पर इस दिन से शुरू होगी इंटरकंपार्टमेंटल सेह विशेश परीक्षा का मुल्यांकर अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों के और विस्तासे बिहार के एक दर्जन से ज्यादा गाउं का होब विकास पथनिर्मान विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार टूरिस्ट वेओफ राजगीर ऐसे स्थानों से अब गुजरने वाला है जहां आबादी कम है इसके कारण इस सड़क पर ट्राफिक लोड भी कम है मीडिया में चल रहे खबरों के अनुसार टूरिस्ट वे ओफ राजगीर को लेकर कई गाउं में सड़क गुजरने वाली है जिससे ही उमीद जताई जा रही है कि दरजन भर से अधिक नए गाउं का विकास होगा करोटा से सालेहपुर के लिए 10 मीटर चोड़ी सरक बन रही है टूरिस्ट वे ओफ राजगीर ये निर्मान से पटना से राजगीर की दूरी 33 किलोमीटर कम हो जाएगी 108 किलोमीटर से घटकर ये दूरी अब महस 75 किलोमीटर रह जाएगी हाल ही में मुख्यमंत्र नितीश कुबार ने भी इस सड़क का निरिक्षुन किया था आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे ब्रम्हानंद से ब्रम्हानंद से एक राश्ट्रिय पुरसकार विज्यता फिल्म निर्माता और मुंबई भारत में एक स्थित एक व्यापक रूप से प्रकाशित लेखक हैं उन्हें कागस की कश्टी जगदीत सिंग पर एक बायोपिक और आर्टी बर्मन पर उनकी फीचर लंबाई वाली डोक्यूमेंटरी पंचम अन्मिक्स्ट मुझे चलते जाना है जैसे फिल्मों के लिए जाना जाता है उन्होंने सामाजीक प्रभाव, परियोजनाव और आशा के विचारों के माध्यम से जीवन को बदलने के लिए संयुक्त रास्ट्र के साथ साजिदारी में एक्स कर्मवीर चक्रपुरसकार भी जीता है सिह की नभीनतम फीचर परियोजना ज्हल की एक फिल्म फीचर है जो एक अकरशक नाथक के माध्यम से बड़े पैमाने पर बाल तसकरी और बाल श्रम की वैश्वीक समस्या के बारे में जन्जागरुकता पैदा करने का प्रयास करती है ब्रमानन एस सिंग पुर्णिया बिहार में पले बढ़े हैं दो साल के बाद एद के मौके पर लोगों की उम्डी भीर सीम नितीश पहुँचे विभिन धार्मिक स्थलो पर दो सालों के बाद कोरोना के मामलों में कमी आने के बाद सामोहिक रूप से एद की नमाज अदा की गए जिसके तहती बीते दिन बिहार के विभिन मस्जितों में रोजेदारों और मुसलिम धर्माव लंबियों का सैलाब शेहर के विभिन मस्जितों में उमर पड़ा वहीं ईद के मौके पर बिहार के मुख्यमंतर नितीश कुमार भी कई धार मिक्स थलो पर गये जुसमें से एक फुलवारी शरीफ खान का मुझीबिया पहुचे थे बिहार में शुरू होगी नई साक्षरता योजना इंटरनेट मीडिया का करेंगे इस्तमार बिहार में जल्द ही साक्षरता की नई योजना शुरू होने वाली है जिसका नाम नवभारत साक्षरता कारिक्रम होने वाला है ये योजना केंदर प्रायोजित होगी इसके तहती चालोवित्य वर्ष में 15 साल और उससे अधिक उम्र के 9,4,000 को साक्षर बनाने का लक्षर रखा गया है सबसे खास बात ये है कि इस योजना के माध्यम से पाचवी और उसे उपर की कक्षाओं के चातर अपने परिवार के निरक्षर सदस्यों को पढ़ाने वाले हैं टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज के चातर भी 3-4 निरक्षरों को हर साथ साक्षर करने का काम करेंगे इस योजना को अमली जामा पहनाने के लिए ही सभी 38 जिलों में एक-एक नोडर अफसरों को एहम जिम्मदारी भी दी गई है पुर्णिया के बाद अब भोजपुर में शुरू होने वाला है सबसे बड़ा इथनॉल प्लांट हाले में विहार सरकार की तरफ से पुर्णिया जिले को इथनॉल प्लांट की सौगात मिली है जिसके बाद अब जल्द ही भोजपुर में भी इथनॉल प्लांट शुरू होने वाला है मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार भोजपुर जिले के गढ़हनी के देवधी में विहार डिस्टिलरीज और वोटलर्स कंपनी में इथनॉल का चरनबद उतपादन शुरू हो गया है इसे अब एक जुलाई तक लक्ष के अनुरूप पहुँचाय जाएगा कचे माल के तोर पर शावल के टुकडों का इस्तमाल होगा छेतर में इसकी खासी उपलब्धता है इसकी बाद मुख्यमंत्री नितिश कुबार और उद्योगमंत्री शाहनवाज हुसेन उदगाटन करने वाले हैं कंपनी ने अभी 40 किलो लीटर इथनॉल का उत्पादन शुरू कर दिया है योजना के रवसार 94 तरीके से इसे बढ़ा कर हर दिन 4 लाख लीटर तक लेग कर जाना है भारतिय सेना ने निकाली रुखतिया भारतिय सेरा ने नाई, चौकिदार, LTC, सफाईवाला, स्वास्तनिरिक्षक, रसोया, व्यापारी साथी, वोट सहाई का धोबी के कुल मिलाकर 158 पर आवे दिन की मांग की है इन पदों के लिए सेक्षनिक योगिता की बात करें, तो अभिर्थियों के पास मैट्रिक, या 10 प्लस टू और सम्मंधित ट्रेड का अच्छा ग्यान होना अनिवारे है इच्छुक और योग्यों मिद्वार अंतिम तारीक 13 मई 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट joinindianarmy.nic.in पर जुआ करावे दिन भर सकते हैं इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिये गए, यूरल से जाकर ले सकते हैं 38 में से 31 जिलों में आंधी पानी के आसार, बढ़ती गर्मी के बीच बारिश की खबरे लोगों को बड़ी रहा दे रहे है हाला कि राज़ानी पटना समेत कई जिलों में बारिश की स्थिती तो देखने को नहीं मिली लेकिन अभी भी पुर्वा हवा की मजबूत स्थिती और बिहार की उपर से गुजरती ट्रफ लाइन के प्रभाव से राज़ु के 31 जिलों में आंधी पानी के आसार बने हुए है मौसम विभाग की तरफ से जो जानकारी साचा की गई है उसके अनिसार मौझुदा मौसम को लेकर यलो अलर्ट जारी किया गया है मौसम विज्यानियों की माने तो इस तरह की स्थिती शुक्रवार तक बनी रहेगी मौसम विज्यानिकों का ये भी कहना है कि ये प्री मौनसून के संकेत है बिहार में भ्रशाचार के आरोपित अधिकारियों को अब नहीं मिलेगा प्रमोशन हाले में निग्रानी विभाग ने बीते 15 सालों में किये गये कारवाई का ब्योराज ज्यारी किया था जिसमें ही 45-17 लोग सेवकों के खिलाफ भ्रशाचार के अलग-अलग मामलों में केस दर्श करने या उनके खिलाफ किसी ना किसी तरह की जांच करने की बात कही गई है साथी अ भ्रशाचार में संलिप्त कर्मियों के प्रमोशन को लेकर बड़ा निर्णे लिया गया है इसको लेकर हाली में निग्रानी की तरफ से ऐसे 45-17 भ्रश्ट सरकारी कर्मी और अधिकारियों की सुची जारी करते वे ही सभी विभागों को भेज़ आ गया है कि वो इस सुची के अधार पर ही प्रौनती पर नर्णे ले यानि कि अब एक बात होता है कि बिहार में प्रशाचार के आरोपित अधिकारियों को पद्दोनती नहीं मिलने वाली है अब इन अधिकारियों के हाथ में होगा बाढ़ से बच्राव का जिम्मा बिहार में बाढ़ एक बहुत बड़ी समस्या है यही कारण भी है कि बाढ़ से बच्राव के लिए बिहार में लगातार हर साल प्रयास भी किये चाते रहे हैं इसी के तहट अब इंजीनियर संबेदन शील्स थल की अब पहचान करने वाले हैं और उसकी सुरक्षा की जिम्मवारी संभालने का काम अब डियम और एसपी के हाथ में भी होगा इतना ही नहीं अब ऐसे सभी समेदन शील्स थलो पर सश्रस्त्र पुलिस बलकी तैनाती होगी सभी तटबंधों पर पिट्रोलिंग की जिम्मवारी होम गार नहीं बलकी जुला पुलिस के जवान संभालेंगे जुला पदादिकारी अपने छेत्र के बार्ड सुरक्षा में लगाई जाने वाले सभी कर्मियों का ड्यूटी चार्ट 15 जून से पहले बना कर समंधित व्यक्ति को इसकी जानकारी देने वाले हैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि मुखे सचिप आमिर सुभानी ने इस वर्ष बार्ड से बचाव के लिए विवस्था में बदलाव किया है उनके निर्देश के आलोक में जल संसाधन विभाग ने आदेश जारी कर दिया है आदेश के अनुसार राज़ में बार्ड से बचाव की जिम्यवारी अब सिर्फ इंजिनिरों के मत्थे नहीं होगी इस बार इसकी जिम्मवारी संबन्दित जिलों के जुलाधिकारी और आरक्षी अधिक्षकों को भी दिले गया बिएससी सीजील परिक्षा को लेकर जारी हुआ एहम नोटिस बिहार कर्मचारी चायन आयोग ने बिहार में 287 पदों के लिए होने वाली सनातक स्तरिय परिक्षा को लेकर बीते दिनों एहम नोटिस जारी किया है आयोग की तरफ से मिली जुआनकारी के नुस्दार जुआरी नोटिस में कहा गया है कि बिहार कर्मचारे चयन आयोग पटना की तरफ से सनातक स्थरिए 287 पदों पर नियुक्ति के लिए योग्य अभिर्थियों के चयन के लिए तृतिया सनातक स्थरिए सयुक्ति लोग नियंत्रक पदादिकारी नाम दिया गया है। जा रहा है जिसकी जानकारी खुद मदनेशेद वभाग के आयुक बीकार्तिके धंजीने दी है। इसी बीच पवन सिंग ने सीम नितीश कुमार से बीते दिन एक कानून बनाए जाने को लेकर खास अपील की है। जिसके तहत हिन्वा ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेर करते में लिखा कि भोजपुरी गीत संगीत के माध्यम से जिस तरह जातिवात का जहर बोया जा रहा है उस पे अंकुष्ट लगना चाहिए। नहीं तो विहार की प्रतिश्चा ना धार्मिक स्तर पर ना समाजिक स्तर पर और ना ही राचनेतिक स्तर पर बचाई जा सकती है। इसलिए आप से आदर सहित अनुरोथ है कि क्याबनेट की माध्यम से शिख्र कोई ऐसा कानून विहार में लाने की खुपा करेंगा। इस दिन से शुरू होगी इंटर कंपार्टमेंटल सह विशेश परिक्षा का मुल्यांकन। बिहार बोड ने इंटर कंपार्टमेंटल सह विशेश परिक्षा के मुल्यांकन की तारीख बीते दिन जारी कर दी है। इस मामले में बिहार पहुचा देश भर में दूसरे स्थान पर बिहार कई मामलों में देश के टॉप 10 राजियों की सूची में शुमार रहता ही है। सरकार के लगातार स्वास्ते जागरुपता कारेक्रम के परिणाम ही है कि गर्भवती महिलाएं स्वयम और गर्भ में पल रहे सिशु के स्वास्त को गंभीरता पूरवक ले रही है। कि बड़ी संख्या में गर्भवती महिलाएं प्रसवोत्तर जाच करानी के लिए स्वास्त केंद्रों पर भी पहुंच रही है। वही अन्यराज्यू की बात करें तो इस साल अप्रेल तक देश भर में उत्तर प्रदेश पहले और आंधर प्रदेश तीसरे स्थान पर रहा। मुंगेर के गोईन का श्रिवाले में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुश खास। तालाब के बीच बने गोईन का श्रिवाले श्रधालों के साथ ही मुंगेर आनिवाले परिटकों के लिए भी आकर्शन का केंद्र बिंदू है। तालाब के चार ओर रंग बिरंगे फूल पौधेयादी मंदर के सौंदरे में चार चांद लगा देते हैं। श्रिवमंदिर एक बड़ी पानी की तंकी के बीच में बनाय गया है जो बड़ी और सुंदर मचलियों से भरा है। इसलिए लोग इसे मचली तालाब के नाम से भी जानते हैं। इस बंदिर का दर्मान गोईन का परिवार द्वारा अपने इश्ट इवम कुल देवता के नीजी मंदिर के स्वरूप में लगभग 1895 में कराये गया था। श्वेथ संगमर्मर से निर्मित और ज्यल में अवस्थित शिवाले श्रीवेदिना थेश्वर स्तंभ पर विराजित है। अगर आप भी नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो सिरकारी नौकरी की तलाश में जुटे बेरोजगार युवाओं के लिए भारतिये डाक सुनहरा अवसर्डे करा है। इंडिया पोस्ट में 38,926 ग्रामी डाक सेवक समेत कई पदों पर भरती का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। भारतिय डाक के इस भरती में दस्वी पास अभिहर्थी आवेदन कर सकते हैं। पोस्ट ओफिस की इस भरती में देश के सभी राज्यव और केंदर साफशित प्रदेश में भरतिया होंगी। इंडिया पोस्ट जीडियेस की इस भरती में आवेदन करने के इच्छो कभेर्थी आधिकारिक वेबसाइट से ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं हाला कि ध्यान रहे कि आवेदन की उम्रित 40 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए प्रशांद किशोर की पॉलिटिक्स में एंट्री पर सीम नितीश ने दिया रियाक्शन जा रहे हैं तो नितीश कुमार ने साफतोर पर इंकार्द करते वे कहा कि इन बातों से हमारा कोई लेना देना नहीं है इन बातों से कोई मतल्म नहीं इन बातों को छोड़िये बिहार के 100 प्रतिश्यद घरो में पहुँचा नल का पानी बीति दिलो ही के मुर्जिले में पहुँचे सरकार के मंत्री रामप्रीद पासवान ने जहां हर घर में नल का जल नहीं पहुँचने पर अधिकारियों की क्लास लगाई थी उन्ही रामप्रीद पासवान ने बीते दिन बिहार के 100 प्रतिशत घरों में नल का पानी पहुँचने का दावा किया है केंद्रिय जल श्रक्ती मंत्राले के तरफ से साजा की गई जानकारी के नसार राजु के 98.1 प्रतिशत घरों में नल के जरिये पानी की आप उर्ती हो रही है दो महीने पहले ये आकड़ा 95 प्रतिशत का था लोकस्वास्त अभियंतरन मंत्री डॉक्टर रामप्रीद पासवान की माने तो हम शत प्रतिशत लक्षे हासिल कर चुके हैं कहीं किसी के भी घर में कनेक्शन नहीं लगा हो तो उसका कारण स्थानी हो सकता है लेकिन हमारी योजना के रसार सौफीजदी घरों तक नल का जल पहुँचाने का काम किया जा चुका है तेजस्वी ने भूमिहार ब्रामहन समाज से मांगी माफी जन्ती के मौके पर भूमिहार ब्रामहन एकता मंच की तरफ से आयोजित कारिक्रम को समबोधित करते वे उन्हाने भूमिहार ब्रामहन समाज से सभी को नयाय दिलाने के लिए ही सियासी ताकत देने की मांगी है साथ ही इस दोरान उन्हाने कहा कि वो अगडे, पिछ्रे, दलत और अकली आयतों को साथ लेकर ही चलने का काम करते हैं मही पुर्व की गलतियों को स्विकारते वे राजित नेता ने आगे कहाए कि आने वाले वक्त में उन गलतियों में भी वो सुधार करने की पूरी कोशिश करेंगे आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि तेजस्वी ने उक्तबाते बापु सभागर में आयूजित भव्य पर शूराम चियनती समवारों में कही है गठबंदन में पीके का स्वागत करेंगे चुराग कहते हैं राजनीती संभावनाओं का खेल है यहां रातो रात समीकरन बदनले का काम होता है ऐसे में बिहार की राजनीती में इन दिनों नई पार्टी को लेकर सुर्ख्यों में आया प्रशान किशोर की चरचात तेज हो गई है जिसके बाद ही उन्हें अपने खेमे में शामल करने वालों की गिनिती भी बढ़ने लगी है जिसमें एक ना अब चुराग पास्वान का भी शामल हो गया है बीते दिन के मुर्जुला पहुचे चुराग ने गठबंधन तक के संकेत दे दिये जिसके तहत ही मीडिया से वो खातिब होते वे उन्हाने कहा कि जो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट की नीती के तहत आएगा उससे हमारा गठबंधन होगा बिहारियों को विकास और रोजगार जाहिए बिहार से पलाइन हो रहा है इन्ही सवालों पर पीके और लोचपा का गठबंधन होगा हालाकि इस मामले में अभी प्रशान किशोर की तरफ से कोई बयान सामने नहीं आया है कोरोना काल के दो साल बीते के बाद इस साल हज यातरा निकाली ज़ा रही है इसके अनिसार 6 माई 2022 तक पहली किश्ट जमा की जाएगी ध्यान रहे पहली किश्ट प्रती हज यातरी 81,000 रुपे हज कमीटी ओफ इंडिया की वेब साइट पर या पे इंसलिप के द्वारा भारतीय स्टेट बैंक या यूनियन बैंक ओफ इंडिया की कोल बैंकिंग शाखा में अंतिम तारीक तक जमा करना आवर्शिक है भारत के इतिहास में आज की तारीक कई कारणों से हिदाज भारत का पहला डाक टिकेट आधिकारिक रूप से 1854 में आज के दिन जारी हुआ था कोल माइन्स डे की घोष्ट आउनिस 80 में आज के दिन हुई थी भारत की पहली महिला ने अधीश अन्नाचांदी का जन्म 1905 में आज के दिन हुआ था आज के दिन पैरिस के आठवे उलंपिक की शिरवात हुई थी मैसुर राजिका शाशक तीपू सुल्तान का निधन 1799 में आज के दिन हुआ था भारतिय इतिहासकार हेमचंद्र राय चौधरी का निधन 1957 में आज के दिन हुआ था वोगल सर्च से अपना फोन नमबर ऐसे निकाल सकेंगे यूजर गूगल पर अंगिनत यूजर की बहुत सारी व्यक्तिकत जानकारी है जिसे कोई भी साधारन गूगल सर्च द्वारा एकसेस कर सकता है इस डेटा में इमेल पते बहुत दिक पते और फोन नंबर शामिल है हाला कि अब आप अपने पर्सनल डीटेल को आसानी से हटा सकते हैं इसके लिए गूगल वेब सर्च सपोर्ट पेज पर जाए Remove Select Personal Identifiable Info Option को खोजे और इस विकल पर टाप करें यह आपको एक नए पेज पर ले जाएगा Scroll down और start removal request को चुने मांगी जा रहें information को भरने के बाद फिर समपर्क जानकारी जैसे पते, फोन नंबर या इमेल पते को चुने एक बार यह हो जाने के बाद सब्मिट पर टाप करें अब आपको बस बैठ कर गूगल से पुष्टी की प्रतीक्षा करने की आवश रखता है क्योंक तो जानकारी को गूगल खोज परिणामों से हटा दिया गया है IPL में मंगलवार को पंजाब किंग्स ने गुजरा टाइटन्स को एक तरफा मकाबले में आठ विकेट से हराया पंजाब के सामने 144 टरनों का टार्गेट था जिसे टीम ने 16 ओवर में खेल में दो विकेट खोकर हासिल कर लिया शिखर्धवर निनाबाद 62 टरनों की पारी खेली और टॉप स्कोरर रहे महीं लियाम ने ताबर तोड बल्ले बाजी करते वे केवल दस गेन पर नावाद 30 टरन बनाए मैच के 16 ओवर में लिविंग स्टोन ने धमाकेदार बल्ले बाजी करते वे 28 टरन बना दिये महामद शमी के इस ओवर में लिविंग स्टोन ने तीन छक्के और दो चौके जड़े इसी के साथ पंजाब किंग्स की दस मैचों में ये पांच भी जीत रही टीम ने पांच मैच हारे भी हैं वहीं गुजरात की लगातार पांच जीत के वाद ये पहली हार है हारदी की कप्तानी वाली टीम ने दस में से आठ मकाबले जीते हैं और दो में हार का सामना करना पड़ा है कल हमारे दुवारा पूछे के सवाल का जबाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत हनिवाद आप में से जी न्यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है आज उसके सवाल क्यों राज़ का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके रुसार बिहार की राज़नीती में प्रुशान किशोर के आने से क्या किसी भी पार्टी पर कोई असर पड़ेगा या नहीं अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज उसके लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक कॉन दबाना ना भूले